हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो welcome back to my channel Preeti Priya. तो फ्रेंड्स, आज प्रीति के किचन में क्या बन रहा है? होली आने वाली है तो क्यों ना होली के अंदाज में शाही कटहल की रेसिपी शेयर किया जाए। तो फ्रेंड्स, आज मैं शाही कटहल की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो एक बार इस तरह से बना लेंगे ना, तब तो आप पनीर खाना भूल जाएँगे और नॉनवेज वाले तो नॉनवेज खाना तो पक्का भूल जाएँगे। तो चलिए बनाती हूँ और आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। आप इसे कभी भी बना करके खा सकते हैं और इसे स्टोर कैसे करते हैं, क्योंकि कटहल का सीजन होता है, हमेशा नहीं मिलता है, तो इसे स्टोर कैसे करना है वो भी शेयर करती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं कटहल ले ली हूँ और ये लगभग एक केजी का कटहल आया था, तो एक केजी तो हमारा यूज नहीं होता, तो उसे अच्छे से छील करके छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ और बहुत छोटा भी नहीं करना है, बहुत बड़ा भी नहीं करना है। तो चलिए अब मैं कटहल को धो ली हूँ अच्छे से। अब इसे कुकर में डाली हूँ और इसे एक सीटी लगाना है। तो इसके लिए क्या-क्या सामान डाल रहे हैं, क्योंकि स्टोर भी करना है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो कुकर में कटहल को डाल दीजिए और बिल्कुल हाफ कप पानी इसमें डालिए, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। और इसमें डाल रही हूँ बस हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून दालचीनी का पाउडर डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें दालचीनी का पाउडर डाल करके इसे स्टीम करें, इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। आप इसे स्टोर करके भी रखेंगे, कभी भी आप निकालेंगे ना तो आप एक अलग सी खुशबू आएगी कटहल में। तो चलिए एक सीटी लगा लेते हैं और इसे हाई फ्लेम पे एक सीटी नहीं लगाना है, मीडियम फ्लेम पे एक सीटी लगाएं या 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे इसे पकने दें, क्योंकि इसे बहुत बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है फ्रेंड्स, 60% तक ही इसे कुक करना है। तो चलिए कटहल अब दिखाती हूँ कि किस तरह से हुआ है। तो आप देख सकते हैं एक एक पीस बिल्कुल अलग अलग दिख रहा है और अच्छे से ये पक भी गया है, यानी कि 60% तक इसे पका ली हूँ। उसके बाद ये जब ठंडा हो गया तो ठंडा हो जाए तो एयर टाइट डब्बे में इस तरह से भर करके आप रख दीजिए फ्रीजर में। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास ज़्यादा कटहल हो तो छोटे छोटे डब्बे में आप इसे फ्रीजर में स्टोर करें, क्योंकि एक साथ अगर स्टोर करेंगे तो जब बार बार निकालेंगे तो वो ख़राब होने का चांस है। तो छोटे छोटे डब्बे में इस तरह से आप स्टोर करके रख दीजिए। तो मेरे पास तो बस एक ही डब्बा था, तो बस एक डब्बे में स्टोर करके रख दी हूँ। अब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तो फ्रीजर में डाल करके इसे रख दीजिए और जब मन करे आप इसे यूज कीजिए, यानी फ्रोजन जैक फ्रूट बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो चलिए स्टोर करने के लिए बता दी। अब इसके लिए मैं ग्रेवी की तैयारी करती हूँ। तो यहाँ पे यहाँ पे मैं दो प्याज ली हूँ, एक टमाटर ली हूँ, टमाटर के भी बड़े बड़े पीस कर ली हूँ फ्रेंड्स। और इस ये लहसुन की कलियाँ मैं एक पूरा साबुत लहसुन ली हूँ, उसकी कलियाँ को निकाल ली हूँ छिलके के साथ है, क्योंकि अभी का लहसुन फ्रेंड्स कच्चा आ रहा है तो छिलके के साथ ले लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इधर कढ़ाई चढ़ाई हूँ गैस पे और उसमें बिल्कुल हाफ हाफ चम्मच इसमें मैं डाली हूँ घी। घी जब गर्म हो जाए तो उसमें मैं डाल रही हूँ इलायची, साबुत इलायची है।
तो दो चार साबुत इलायची डाल रही हूँ। अब इसमें डाल रही हूँ काजू। तो इसमें फ्रेंड्स से आप 10-15 काजू के पीस ले लीजिए और 8-10 बादाम के ले लीजिए। और इस तरह से बस इसको हल्का फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है। बस इसे एक से दो बार आप चला लेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इसको रोस्ट नहीं करना है, एक दो बार चला लें घी में। अब इसके ऊपर से मैं डाल देती हूँ, अब जो भी कटिंग करके रखी हूँ प्याज, टमाटर, लहसुन, तो वो सब डालूँगी। कटे हुए टमाटर, प्याज और लहसुन जो साबुत कलियाँ थी वो डाल दी हूँ। साथ में एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। तो नमक अपने स्वाद के हिसाब से दीजिए। और यहाँ पे चार पाँच साबुत लाल मिर्च डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स बस इतना सामान डालना है। अब इसमें मैं आधा कप मैं पानी डाल रही हूँ। आधा कप पानी डालने के बाद इसे आप चला लें और बिल्कुल स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पाँच मिनट तक ढक करके पकने दें, क्योंकि ये अच्छे से पक जाएगा। उसके बाद आप लोग को दिखाती हूँ। पाँच मिनट के बाद आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब ये जब ठंडा हो जाए तो मिक्सी के जार में डाल करके इसका पेस्ट तैयार करना है। तो चलिए फ्रेंड्स इसका पेस्ट बना लेते हैं। और ये हमेशा ध्यान रखें कि गर्म कभी ना पीसें, जब ये ठंडा हो जाए तो उसे पीस करके इसका पेस्ट तैयार करके रख लें। और फ्रेंड्स इसे आप चाहें तो फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं, जब ज़रूरत है तो आप इसे यूज में ला सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हाफ कटहल में निकाल करके साइड में रख ली थी और हाफ मैं फ्रीजर में स्टोर कर दी हूँ। तो चलिए अब इसे तलने के लिए रेडी है। तो इधर कर, उसी कढ़ाई में मैं तेल डाल दी हूँ और सरसों तेल में मैं बना रही हूँ। जब तेल गर्म हो जाए तो सारे कटहल के पीस को डाल करके इसे हम इसे फ्रेंड्स फ्राई करना है गोल्डन कलर होने तक। और इसको फ्राई करने के लिए आपको फ्लेम को कम नहीं करना है, हाई फ्लेम पे इसे सिर्फ गोल्डन कलर होने तक अलट पलट करके इसे तल करके निकाल लीजिए। और देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है, बिल्कुल गोल्डन कलर का। तो चलिए कटहल भी तल ली हूँ। अब उसी बचे हुए तेल में मैं यहाँ पे साबुत जीरा डाल रही हूँ, वन टीस्पून। जीरे का तड़का जब रेडी हो जाए उसके बाद सारे मसाला डाल करके बस इसे यूँ ही थोड़ा सा दो चार बार चला लेंगे। उसके बाद इसमें फ्रेंड्स सारा मसाला डालना है, यानी बेसिक मसाला यूज मैं कर रही हूँ। तो एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है तो लाल मिर्च पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से डालें। एक चम्मच मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ, धनिया जीरा मिक्स है ये पाउडर, तो जीरा पाउडर आप अलग से भी डाल सकते हैं अगर आपका मिक्स ना हो तो। तो यहाँ पे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और वन टीस्पून यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। अब इसे मुझे मसाले को अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि इसका तेल अलग से सेपरेट ना हो जाए। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम को आप स्लो टू मीडियम फ्लेम पे रख करके मसाले को अच्छे से भून लीजिए। तो मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल करके वो भी इसमें साथ में डाल दी। अब मसाले को तब तक भूनना है जब तक इसमें से एक अलग सी खुशबू और कलर चेंज ना हो जाए।
तो चलिए मसाला अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ये मत सोचना कितना जल्दी जल्दी प्रीति चला रही है। नहीं फ्रेंड्स, स्पीड को थोड़ा बढ़ा दी हूँ, इसलिए फास्ट दिख रहा होगा आपको। तो देखिए मसाला बिल्कुल रेडी हो गया, मसाले का कलर चेंज हो गया। अब इसमें मैं डाल देती हूँ तले हुए कटहल। तले हुए कटहल डालने के बाद फ्रेंड्स, इसमें मैं जो पानी यूज़ करूँगी तो वो गर्म पानी यूज़ करूँगी, यानी कि गुनगुना पानी डालें। कोई भी अगर कोई रिच सब्जी बना रहे हो उसमें गुनगुना पानी डालने से सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं दो गिलास पानी का यूज कर रही हूँ। तो ग्रेवी आपको किस हिसाब से रखना है उस हिसाब से भी आप पानी रख सकते हैं। तो मैं दो गिलास पानी रखी हूँ। अब दो गिलास गुनगुना पानी डालने के बाद ये कटहल की सब्जी बन रही है शाही अंदाज में। तो इसे रिच बनाने के लिए यहाँ पे दो टेबल स्पून में फ्रेश घर की मलाई डाल रही हूँ और उसके बाद इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला। तो फ्रेंड्स, सभी चीज़ों को डाल करके अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें और अभी गैस का फ्लेम इसे हाई रहने दें। हाई फ्लेम पे थोड़ी देर तक कुक करें जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। जब एक उबाल आ जाए तो इसे आप ढक करके आठ से दस मिनट के लिए अब इसे स्लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने दें। तो फ्रेंड्स, आठ से दस मिनट के बाद दिखा रही हूँ। तो वाह, इतनी खुशबू आ रही है। तो खुशबू तो फ्रेंड्स मैं ले सकती हूँ, पर आप देख करके समझ सकते हैं। तो शाही कटहल की सब्जी बन गई है होली स्पेशल। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं पुआ के साथ सर्व कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये तो होली स्पेशल इसलिए पुआ के साथ सर्व की हूँ। आप इसे रोटी, पूरी, पराठा, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए, मैं तो चलिए इसे पुआ के साथ खाने के लिए। और फ्रेंड्स, पुआ की रेसिपी मैं जल्द ही लेकर के आने वाली हूँ। बिना तेल का कैसे बनाई हूँ तो वो भी शेयर करूँगी। तो जो लोग फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। और आपको कैसा लगा आज का वीडियो, आज की रेसिपी, तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।